नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहिनी और स्वागत है आपका आपके पसंदीदा कार्यक्रम जिसका नाम है स्वस्थ विचार। दर्शकों, अगर बालों की बात की जाए तो हमारे सर के बाल की शोभा हमारी सुंदरता बढ़ाती है। हम अगर सुंदर दिखते हैं तो हमारे बाल सुंदर हैं तभी हमारी सुंदरता बढ़ती चली जाती है। अगर बालों में कोई समस्या आ जाती है या फिर हमारे केश रूखे रूखे दिखाई देते हैं, उनकी शाइन कहीं चली जाती है, कैसे ये समस्या दूर हो सकती है, कैसे हम अपने बालों को सुंदर बना सकते हैं, चमकदार बना सकते हैं, आज हम इसी टॉपिक पे चर्चा करेंगे और इसमें हमारा साथ देंगे असाध्य रोग निवारक गायत्री सिद्ध पंडित लक्ष्मण दास रतन भारद्वाज जी। तो आइए दर्शकों, गुरु जी का स्वागत करते हैं और कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं। गुरु जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार।
नमस्कार गुरुजी। जैसे कि हमने अभी ओपनिंग में आप बताया दर्शकों की आज हम बात करेंगे रूखे बालों के ऊपर, किस प्रकार ये समस्या दूर हो जाती है। उससे पहले दर्शकों आपको बताना चाहूँगी, अगर आप किसी भी समस्या से पीड़ित हैं हमें कॉल कर सकते हैं, लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पे नंबर चलाया जा रहा है। जी गुरुजी, तो जानना चाहूँगी सबसे पहले कि आखिरकार ये समस्या कैसे आ जाती है।
ये समस्या हमारी अपनी जानबूझ करके होती है। जब हम आटे का जो भी छिलका है, जिसको हम चोकर बोलते हैं, उसको निकाल के फेंक देते हैं, सब्जियों का छिलका निकाल के फेंक देते हैं, तो सोडियम और सिलिकॉन ये दोनों चीज़ें नष्ट होने से फिर बालों में खुश्की भी आती है, बाल झड़ने भी शुरू हो जाते हैं और बाल जल्दी से सफ़ेद भी हो जाते हैं। यदि आपको बालों से अच्छा प्यार है <clears throat> तो सब्जियाँ, फल हमेशा नरम छिलके वाले छिलके के साथ खाएं। जिस भी अनाज को आपने खाना, जिस भी दाल को खाना, छिलके वाली खाएं। यदि आप इस चीज़ को खाते हैं तो आपके बालों में कभी भी रूखापन नहीं आएगा, बाल झड़ेंगे नहीं और बाल जल्दी से सफ़ेद भी नहीं होंगे। बालों के सफ़ेद होने का, बालों के झड़ने का, रूखेपन का सारे का सारा दारोमदार है सिलिकॉन पे और आयोडीन पे। आयोडीन, सोडियम और सिलिकॉन ये छिलके के साथ लगा होता है। जिस भी चीज़ के ऊपर होगा छिलके के साथ होगा। जैसे अंडे में सफ़ेद झिल्ली के अंदर जो भी उसके अंदर बच्चा पैदा होना उसकी पीली जर्दी ढकी रहती है, इसी प्रकार फल के अंदर, सब्जी के अंदर, अनाज के अंदर, बाहर छिलके के अंदर ये silicon, potassium, sodium, magnesium, phosphorus उसके साथ लगा होता है, जो हमें नेचुरली जाके रोगों से लड़ने की ताकत देता है। परंतु हमारी नादानगी यह है <clears throat> कि दालें चाहिए हमें छिलके के बाहर धुली हुई और जिसमें चमड़े का पॉलिश और मूंगफली के तेल की की है। आटा चाहिए हमें मशीन से वो जो भिगो करके छिलका अलग कर दिया और कचरा अंदर से निकाल के दे दिया, सफ़ेद रंग का लगे, वो अच्छा चाहिए।
सब्जियाँ हैं जिनका छिलका उतार के कूड़ेदान में फेंक दिया या जानवरों को खिला दिया और ख़ुद कचरा खा लिया, तो इससे हमारे रोगों की बढ़ोतरी होती है। जो छिलके वाली सब्जियाँ, छिलके वाली दालें, चोकर वाला आटा खाता है, उसके बालों में कभी भी खुश्की नहीं आएगी। बाल हमेशा मुलायम, घुंघराले और चमकीले रहेंगे। आप तेल लगाएं ना लगाएं, दूर से बाल ऐसे लगे पता नहीं आपने कितना तेल में मस रखा है, परंतु ये होगी क्रिया तभी जब आप <clears throat> छिलके वाले अनाज, चोकर वाला अनाज लेते हैं, छिलके वाली सब्जियां लेते हैं, छिलके वाले फल खाते हैं, तो आपके शरीर में मैं दावे से कह सकता हूँ कि जब तक शरीर के अंदर सांस है किसी किस्म का रोग नहीं होगा।
अपना खान पान सादा रखेंगे तो आप देखेंगे कि आपके शरीर में जो भी समस्या है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी और आप एक अच्छे तरीके से अपना जीवन व्यतीत कर सकते हैं। अगर कोई जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं, लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पे नंबर चलाया जा रहा है, उस पर आप हमें कॉल कर सकते हैं। गुरुजी, बात की जाए रूसी की तो हमारे सर में रूसी भी हो जाती है, जिससे ये कारण एक हो जाता है कि बाल रूखे हो जाते हैं। इस बारे में क्या कहना चाहेंगे?
देखिए बेटा, और उससे आपके शरीर में विटामिन की कमी से होती है। जब आप समय पे खाना नहीं खाते हैं, समय बेटा में खाना खाते हैं, पानी हमेशा ठंडे से ठंडा पीते हैं, तो इससे हमारे शरीर के ऊपर बहुत बुरा इसका असर पड़ता है। वात, पित्त और कफ यदि हमारे शरीर में बराबर मात्रा में है तो हमें कोई रोग नहीं है, परंतु इनमें से जब आपका पित्त बढ़ेगा तो पित्त बढ़ने से आपके शरीर में खुश्की आएगी। फिर सिर में आप 24 घंटे तो तेल नहीं लगा सकते, और तेल भी लगाएंगे तो तेल आपकी चमड़ी में ज़्यादा से ज़्यादा चार या छः घंटे काम करेगा, उसके बाद वो समाप्त हो जाएगा उसका असर। तो नीचे से जैसे बारिश न होने की वजह से ज़मीन फट जाती है, ऐसे बालों के पास से चमड़ी फट जाती है, जिसको हम डेंड्रस बोलते हैं। यदि आपके पास बारीक कांगी है और बालों को उस कांगी से करते तो आपकी कांगी पूरी उससे भरी हुई आएगी, जिसको हम फरास भी बोलते हैं और इसको सिकरी भी बोलते हैं। इसका एक नाम ही अलग अलग भाषा में कई किस्म के नाम हैं, परंतु जब तक कि सिकरी बालों से नहीं निकलेगी, जब तक कि आप सब्जियों के छिलके के साथ नहीं खाते हैं, नाज चोकर के साथ नहीं खाते हैं, दालें छिलके के साथ नहीं खाते हैं, और हल्का गर्म पानी नहीं पीते हैं तो ये बीमारी कभी भी समाप्त नहीं हो सकती। यदि आप इस क्रिया को करते हैं तो आपके बालों में डैंड्रफ कभी ज़िंदगी में हो ही नहीं सकता।
जी गुरुजी, बहुत बेहतरीन आपने जानकारी दी कि किस प्रकार बालों की समस्या को हम खान-पान के माध्यम से ठीक कर सकते हैं और भी जानकारी लगातार गुरुजी से प्राप्त करते रहेंगे। फिलहाल एक दर्शक हमारे साथ जुड़ गए हैं, उनसे बात करते हैं। हेलो।
हेलो।
जी नमस्कार, स्वागत है कार्यक्रम में आपका। नाम बताइए और कहाँ से बात कर रही हैं?
लक्ष्मी लक्ष्मी।
जी लक्ष्मी जी बताइए, क्या जानना चाहती हैं गुरुजी से?
हाँ गुरु जी से हम ये जानना चाहते हैं कि हमारे पति हैं उनके पेट में गुड़गुड़ाहट रहती है और लैट्रिन होती है।
जी जी गुरुजी।
देखिए, अब वही गुड़गुड़ाहट जो ज़्यादा होती है होती है संग्रहणी से। जब पेट में आंतों में छेद हो जाए, आंतों में जख्म होने से पेट कभी पूरा साफ नहीं होगा और बार बार पेट साफ करने के लिए जाना पड़ेगा। इसका उपचार आप टीवी के माध्यम से नहीं करा सकते, इसके लिए आपको आश्रम पे आना पड़ेगा। आश्रम में आने का नियम है कि बुधवार की आश्रम में छुट्टी रहती है, गुरुवार से लेकर मंगलवार के बीच में नाड़ी परीक्षण होता है। जिस दिन आपने नाड़ी परीक्षण के लिए आना, उस दिन रात्रि दस बजे तक खा पी के दातन कूड़ा करके बड़ी इलायची मुंह में रख के चूसते रहें। सुबह नौ से दस के अंदर अपना नामकरण कराएं। दस से बारह में नाड़ी परीक्षण करूंगा। नाड़ी परीक्षण में पैर के तलुए से सिर के बाल तक के जो भी रोग है उनको आपको बताऊंगा, उसकी दवाइयाँ दूंगा। ये दवाइयाँ नियम से खाते हैं, परहेज करते हैं, तो जिस दिन आएंगे उसी दिन इसको कम से कम पंद्रह परसेंट आराम भी मिल जाएगा।
बिल्कुल, आराम आप बिल्कुल प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन आपको सबसे पहले आश्रम में आकर अपना नाड़ी परीक्षण कराना है। तो दर्शकों, अगर आप नाड़ी परीक्षण कराने के इच्छुक हैं तो वीरवार से लेके मंगलवार के बीच में आश्रम में जाइए, गुरुजी आपका नाड़ी परीक्षण करेंगे, खुद बताएंगे क्या कुछ समस्याएं आपके जीवन में है और कैसे आप इन बीमारियों से निजात पा सकते हैं। बहुत ही आसान तरीका है, आपको सिर्फ और सिर्फ हमें कॉल करना है, पूरी जानकारी भी आप प्राप्त कर सकते हैं। फिलहाल एक और दर्शक हमारे साथ जुड़ गए हैं, उनसे बात करते हैं। हेलो।
हेलो।
जी नमस्कार, स्वागत है कार्यक्रम में आपका। नाम बताइए और कहाँ से बात कर रहे हैं?
मेरा नाम प्रवीण है।
जी, कहाँ से बात कर रहे हैं?
मैं समयपुर से बात कर रहा हूँ।
जी बताइए, क्या जानना चाहते हैं गुरुजी से, क्या समस्या है?
बेसिकली अभी एक टेस्ट करवाया था जिसमें स्पर्म काउंट कम आया है।
जी।
देखिए, इसका मेडिकल साइंस में तो पूरे संसार में उपचार नहीं है। आप ऐसा करिए, बुधवार की मैं छुट्टी रखता हूँ, गुरुवार से लेकर मंगलवार के बीच में आपने मेरे पास आना है। जिस दिन आना उस दिन रात्रि दस बजे तक खा पी के दातन कूड़ा करके बड़ी इलायची मुंह में रख के चूसते रहें और सुबह फिर नौ से दस के अंदर अपना नामकरण कराएं। दस से बारह में नाड़ी परीक्षण करूंगा।
नाड़ी परीक्षण में पैर के तलुए से सिर के बाल तक की MRI, CT scan, x-ray, ultrasound, ECG, sonography सब कुछ होगा। पाँच सेकंड से ज़्यादा टाइम लगे। इसमें जो भी रोग आपके शरीर में पाए जाएंगे वो दवाइयाँ देंगे। यदि दवाइयाँ आप नियम से खाते हैं, परहेज करते हैं, तो दो महीने में आपका रोग हमेशा के लिए समाप्त हो जाएगा।
बिल्कुल, जैसे कि गुरुजी ने बताया किस प्रकार आपके रोग में कटौती हो सकती है, किस प्रकार आपका रोग ठीक हो सकता है, पूरी तरीके से आप निरोगी काया जी सकते हैं। तो आप कोई जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो लगातार आपके टीवी स्क्रीन पे नंबर चलाया जा रहा है, उस पर आप हमें कॉल कर सकते हैं। एक कॉलर हमारे साथ और जुड़ गए हैं, उनसे बात करते हैं। हेलो। जी नमस्कार, स्वागत है कार्यक्रम में आपका।
हाँ, हेलो।
नाम बताइए, कहाँ से बात कर रहे हैं?
बिहार से बोल रहे हैं, बिहार से।
जी बताइए, क्या जानना चाहते हैं गुरुजी से?
माने देह में पित्ती उछल जाता है कभी कभी, एलर्जी है।
जी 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 गुरुजी।
देखिए, पित्ती उछलने का एक कारण नहीं, इसके कई कारण होते हैं। जब शरीर के अंदर सर्द गर्म शरीर हो जाए तो चपाकी निकलती है और इसमें भयंकर खुजा होती है और मोटे मोटे दफड़ हो जाते हैं। जब भी ऐसी कभी बात हो जाए तो सबसे अच्छा तो यह है कि मूली का रस निकाला और उसकी मालिश कर ली। मालिश करने से समाप्त हो जाएगा। परंतु जब मूली का सीजन ख़त्म हो जाए तो ग्यारह दाने काली मिर्च पीस करके देसी घी में मिला के चाट लें, ऊपर से एक गिलास गाय का दूध पी लें, तो आपकी ये एलर्जी जो है बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी।
बिल्कुल, तो आपको घरेलू उपचार बता दिया गया है, क्या कुछ घरेलू उपचार करना है जिससे कि आपकी ये समस्या दूर हो सकती है। तो दर्शकों, अगर आप भी गुरुजी की उपलब्धियों का लाभ उठाना चाहते हैं, उनके बताए हुए नुस्खों की जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं, तो लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पे नंबर चलाया जा रहे हैं, उस पर आप हमें कॉल कर सकते हैं। अगर आप गुरुजी से व्यक्तिगत रूप से मिलना चाहते हैं तो वीरवार से लेकर मंगलवार के बीच में आप आश्रम में बहुत आसानी से जा सकते हैं। गुरुजी उस टाइम आपका नाड़ी परीक्षण करेंगे, खुद बताएंगे क्या कुछ समस्याएं आपके जीवन में है और कैसे आप इनका इलाज करवा सकते हैं, पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। फिलहाल एक और दर्शक हमारे साथ जुड़ गए हैं, उनसे बात करते हैं। हेलो।
हेलो।
जी नमस्कार, स्वागत है कार्यक्रम में आपका।
नमस्ते।
नाम बताइए, कहाँ से बात कर रही हैं आप?
हम रानी से बोल रहे हैं हरियाणा से।
जी बताइए, क्या जानना चाहती हैं गुरुजी से, क्या समस्या है आपकी?
हाँ, हमारी हमारी एक लड़की है उसको सांस की बीमारी सांस बहुत चलती है उसकी।
जी। जी, सांस की समस्या है। जी जी गुरुजी, सांस की समस्या है, छोटी बच्ची है।
देखिए, जब किसी का नमोनिया बिगड़ जाता है तो उससे ये बीमारी पैदा होती है। ठंडा पानी, तली हुई चीज़ें, मैदे की चीज़ें, खुश्क खाना इस बीमारी को दिन दुगने रातें चौगुनी बढ़ाता है। आप ऐसा करिए, इसको बुधवार छोड़कर गुरुवार से लेकर मंगलवार के बीच में मेरे आश्रम में लाइए। मैं इसका नाड़ी परीक्षण करूंगा। नाड़ी परीक्षण के बाद जो दवाई देंगे तो उस दवाई से इसको किसी किस्म का रोग नहीं होगा और रोग जड़ से कट जाएगा। परंतु होगा तभी जो मैं परहेज बताता हूँ, परहेज करेंगे तो।
फिलहाल एक और दर्शक जुड़ गए हैं, उनसे बात करते हैं। हेलो।
हेलो।
जी नमस्कार, स्वागत है कार्यक्रम में आपका। नाम बताइए, कहाँ से बात कर रही हैं?
हाँ जी हम गुजरात से बोल रहे हैं मेरा नाम जसबीर है।
जी बताइए, क्या
आ, मेरे भतीज हाँ हाँ जी हेलो।
बताइए, क्या जानना चाहती हैं?
हाँ वो ना मेरा एक भतीजा है तो उसका हाथ सुन्न हो गया है उसका।
जी जी गुरुजी, हाथ सुन्न हो गया है।
देखिए, आपने कोई इंग्लिश दवाई ज़्यादा खिला दिया, उसका साइड इफेक्ट है ये। आप ऐसा करिए, बुधवार छोड़कर गुरुवार से लेकर मंगलवार के बीच में मेरे आश्रम में लाइए। जिस दिन लाना उस दिन रात्रि दस बजे तक खिला पिला के दातन कूड़ा करवा के बड़ी इलायची मुँह में डाल के चूसता रहे। सुबह नौ से दस के अंदर इसका नामकरण कराना, दस से बारह में नाड़ी परीक्षण करूँगा। नाड़ी परीक्षण में जो भी इसके अंदर रोग पाए जाएंगे वो दवाइयाँ देंगे, एक तेल देंगे मालिश करने के बाद उसको मालिश करते हैं तो उस जिस दिन आएंगे उसी दिन इसके हाथ की सुनकी समाप्त हो जाएगी।
बिल्कुल दर्शकों, तो गुरुजी ने बता दिया है क्या कुछ दवाइयों के सेवन से और किस प्रकार ये समस्या दूर हो सकती है। तो बिल्कुल देर मत करिए, अगर आप स्वस्थ होना चाहते हैं आश्रम में आइए और देखिए किस प्रकार चमत्कार होता है और किस प्रकार आपकी बीमारियों का इलाज आप तक पहुंच जाता है और किस प्रकार आप स्वस्थ हो जाते हैं, आपको पता भी नहीं चलेगा। फिलहाल एक और दर्शक हमारे साथ जुड़ गए हैं, उनसे बात करते हैं। हेलो जी नमस्कार, स्वागत है कार्यक्रम में आपका।
हाँ जी।
नाम बताइए, कहाँ से बात कर रहे हैं?
नूंह से बोल रहा हूँ जी, जीत सिंह बोल रहा हूँ मैं।
जी बताइए, क्या जानना चाहते हैं गुरुजी से?
ये जानना चाहते हैं कि जी मेरा एक साल डेढ़ साल से ना पेट साफ पूरी तरह नहीं होता।
जी जी गुरुजी।
देखो बेटा, जब नाभि गिर जाती है तो हम जितनी मर्जी कोशिश करें पेट कभी भी पूरा साफ नहीं होगा, गैस ज़्यादा बनेगी और दिन प्रतिदिन शरीर में कमजोरी आती जाएगी। आप ऐसा करिए, बुधवार छोड़कर गुरुवार से लेकर मंगलवार के बीच में मेरे आश्रम में आइए। जिस दिन आना उस दिन रात्रि दस बजे तक खा पी के दातन कूड़ा करके बड़ी इलायची मुंह में रख के चूसते रहें। सुबह नौ से दस के अंदर अपना नामकरण कराएं। दस से बारह में नाड़ी परीक्षण करूँगा। नाड़ी परीक्षण में जो भी आपके पैर के तलुए से सिर के बाल तक का कोई भी रोग पकड़ में आएगा उसकी दवाई देंगे। दवाई नियम से खाते हैं, परहेज करते हैं तो उसी दिन आपको कम से कम पंद्रह से बीस परसेंट आराम भी मिल जाएगा।
जी गुरुजी, बहुत अच्छी आपने जानकारी दी। <clears throat> गुरुजी, अब आपसे मैं जानना चाहूँगी, अगर किसी महिला के या फिर किसी पुरुष के बाल रूखे हो जाते हैं तो वो तेल लगाते हैं, मतलब तेल की मालिश करते हैं, कहते हैं तेल की मालिश से बाल शाइन करने लगते हैं, बाल अच्छे हो जाते हैं, तो कौन से तेल का चुनाव सही रहता है गुरुजी?
देखिए बेटा, ऐसे तो तेल नए कई किस्म के हैं। सबसे अच्छा तेल रहता है तिल का। ऐसे सरसों का तेल भी है। सरसों के तेल से यदि प्योर सरसों का तो आपकी आंखों से तेल लगाएंगे तो खूब पानी गिरेगा, है वो लाभदायक। परंतु फिर इसमें सिर में जैसे कीड़ियाँ काटती है ऐसे थोड़ी देर तक रहेगा। तिल का तेल ऐसा नहीं करता, तिल का तेल थोड़ा गर्म तो ज़रूर है परंतु चुभता नहीं है। और यदि ठीक ढंग से तिल का तेल या सरसों के तेल की मालिश करते हैं और उसके अंदर देसी कपूर मिला के अच्छी तरह बालों के जड़ों में मालिश करते हैं तो भी ये रोग समाप्त हो जाता है।
जी गुरुजी, तो आपने बहुत अच्छी हमें जानकारी दी कि किस प्रकार कौन से तेल का हमें चुनाव करना चाहिए जिसके माध्यम से हमारे बाल शाइन करने लग जाते हैं, हमारे बाल का जो रूखापन है वो दूर हो सकता है। तो दर्शकों, अगर आप भी बालों की समस्या से बहुत ज़्यादा पीड़ित हो चुके हैं तो आप तिल का तेल का सेवन करिए और देखिए किस प्रकार आपके बाल सुनहरे हो जाते हैं। फिलहाल एक और दर्शक हमारे साथ जुड़ गए हैं, उनसे बात करते हैं। हेलो
हाँ जी।
जी नमस्कार, स्वागत है कार्यक्रम में आपका। नाम बताइए और कहाँ से बात कर रहे हैं?
मैं हर्षा जिला सागर से बोल रही हूँ और मैंने कुछ समय पहले बहुत सारी दवाइयाँ खाई।
जी।
मेरा 2004 से इलाज चल रहा था तो जिसके कारण मेरे पहले काफ़ी समस्या थी, नीचे का धड़ पूरा रह गया था और जो उसके बाद मैं ठीक हो भी गई तो क्या हुआ फिर 2011 में फिर से अटैक हुआ और मुझे पूरे शरीर में फोड़े से बन जाते और फिर उसमें पस बन जाता था, जिसके कारण मैंने दवाई खाई ग्वालियर के हॉस्पिटल की, तो उससे मेरी आँखें बहुत डाउन हो चुकी हैं, बिल्कुल ही बहुत कम दिखाई देता है।
जी। जी। जी।
तो मैं जानना चाहती हूँ क्या वो आँखें मेरी ठीक हो सकती हैं? बाकी डॉक्टरों ने मुझे मना कर दिया है कि इसका कोई इलाज नहीं है, दिमाग की कोई नस मेरी सूख चुकी है।
जी।
देखो, मेडिकल साइंस में तो किसी रोग की दवाई बनी नहीं, उसका तो बिजनेस है। जहाँ पे तकलीफ है उस अंग को सुन करते हैं। स्वस्थ विचार में किसी भी रोग का बिजनेस नहीं है, हर एक रोग को जड़ से काटते हैं, परंतु उपचार तभी किया जाता है जब रोगी बारह घंटे खाली पेट रह के नाड़ी परीक्षण कराता है। नाड़ी परीक्षण का नियम है कि बुधवार के आश्रम में छुट्टी रहती है, गुरुवार से लेकर मंगलवार के बीच में नाड़ी परीक्षण होता है। जिस दिन आपने नाड़ी परीक्षण के लिए आना उस दिन रात्रि दस बजे तक खा पी के दातन कूड़ा करके बड़ी इलायची मुंह में रख के चूसते रहें। सुबह नौ से दस के अंदर अपना नामकरण कराएं। दस से बारह में नाड़ी परीक्षण करूंगा। नाड़ी परीक्षण में जो जो भी रोग आपके अंदर पाए जाएंगे सब दवाइयाँ आपको दी जाएंगी। दवाइयाँ नियम से खाते हैं, आँख में, नाक में, कान में दवाई ठीक ढंग से खाते हैं तो लाइट भी आपकी आंखों में पूरी आ जाएगी जैसे बचपन में थी।
बिल्कुल, तो आपको आराम बिल्कुल मिल जाएगा और आपकी जो भी समस्या है उसमें आपको परिवर्तन बिल्कुल दिखाई देगा। लेकिन सबसे पहले आपको आश्रम में आकर अपना नाड़ी परीक्षण कराना होगा, क्योंकि नाड़ी परीक्षण आयुर्वेद में मात्र एक ऐसी पद्धति है जिसमें नाड़ी परीक्षण के बाद आपको तुरंत बता दिया जाता है कि आखिरकार आपके शरीर में कौन-कौन से विकार हैं, कौन-कौन सी समस्याएं हैं जिनसे कि आपका जीवन तहस-नहस हो चुका था और बहुत सारी समस्याएं आपके जीवन में आ चुकी थी। तो बिल्कुल आप स्वस्थ हो सकते हैं, लेकिन आपको सबसे पहले आश्रम में आकर अपना नाड़ी परीक्षण कराना होगा, उसके बाद ही आपको दवाइयां दी जाएंगी और परहेज भी बता दिया जाएगा। फिलहाल एक और दर्शक हमारे साथ जुड़ गए हैं, उनसे बात करते हैं। हेलो
हेलो।
जी नमस्कार, स्वागत है कार्यक्रम में आपका। नाम बताइए और कहाँ से बात कर रहे हैं?
नमस्कार, मैं तान्या वार्ष्णेय बोल रही हूँ उझानी से।
जी बताइए, क्या जानना चाहती हैं गुरुजी से?
अम, मेरे बाल बहुत झड़ते हैं, घने नहीं होते हैं और बढ़ते भी नहीं हैं।
जी जी गुरुजी।
बाल झड़ने का मुख्य कारण है सिक्का काई।
और साबुन, शैम्पू साबुन से यदि किसी की बालों की जड़ें कमज़ोर पड़ गई तो ऐसे जैसे रेता झड़ता है ऐसे झड़ेंगे। आप इसको बिना नाड़ी परीक्षण किए ठीक नहीं करवा सकती। बुधवार छोड़कर गुरुवार से लेके मंगलवार के बीच में मेरे आश्रम में आइए। जिस दिन आना उस दिन रात्रि दस बजे तक खा पी के दातन कूड़ा करके बड़ी इलायची मुंह में रख के चूसते रहें। फिर सुबह नौ से दस के अंदर अपना नामकरण कराएं। दस से बारह में नाड़ी परीक्षण करूँगा। नाड़ी <clears throat> परीक्षण के बाद जो जो आपको दवाइयाँ दी जाएंगी, दवाइयाँ नियम से खाते हैं, परहेज करते हैं। और सुबह चार बजे उठ के आधा घंटा कपाल बाटी, पंद्रह मिनट भस्त्रिका, एक घंटा लोन विलोम करते हैं और दस मिनट नाखूनों से नाखून ऐसे उंगलियों को रगड़ते हैं, तो हफ्ते के बाद आपके बाल झड़ने बंद हो जाएंगे और बाल यदि कोई सफ़ेद हो रहा है तो वो भी दोबारा काला हो जाएगा।
गुरुजी, जैसे कि अभी हमारे पास एक कॉलर आई थी तानिया जी, जो उन्होंने बताया कि उनके बाल झड़ने की समस्या बहुत हो जाती है, तो लोगों में भी बहुत सारी ये समस्या देखी जाती है कि उनके बेउम्र, मतलब उनकी उम्र भी नहीं होती और बाल झड़ने की समस्या पैदा हो जाती है। इसमें क्या कहना चाहिए?
बाल झड़ने का मुख्य कारण है जब आप सब्जियों का, दालों का, अनाज का छिलका निकाल के फेंक देते हैं, जिसमें सिलिकॉन, पोटाशियम, सोडियम, मैग्नीशियम होता है। जब वो नहीं मिलता शरीर को तो बालों की जड़ें जो हैं, जैसे पेड़ में दीमक लग के पेड़ गिर जाता है, ऐसे बालों की जड़ें गल जाती हैं और गलने के बाद बाल जो है झड़ जाते हैं।
जी, तो गुरुजी ने जानकारी दे दी गई है किस कारणवश आपके बालों की समस्या पैदा हो जाती है और कैसे ठीक हो सकते हैं। आगे जानेंगे, फिलहाल एक दर्शक जुड़ गए हैं, उनसे बात करते हैं। हेलो,
हाँ।
हेलो
हेलो, नमस्कार।
जी नमस्कार, स्वागत है कार्यक्रम में आपका। नाम बताइए और कहाँ से बात कर रहे हैं?
हाँ, संजय का सर कोल्हापुर महाराष्ट्र से बोल रहा हूँ मैं।
जी बताइए, क्या जानना चाहते हैं गुरुजी से?
मेरी बेटी की हाइट जरा कम है, चौदह साल का है।
जी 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 गुरुजी, हाइट कम है।
देखो, यदि है बारह से सोलह साल के अंदर की तो हाइट बढ़ा दूंगा, यदि सोलह साल से ऊपर चली गई तो हाइट बढ़ाने की कोई ज़रूरत नहीं अब, क्योंकि अब बीस साल तक हाइट बढ़ती है। जो तेज़ी से हाइट बढ़ती है बढ़ती है बारह से सोलह के बीच में, सोलह के बाद फिर धीमी पड़ जाती है। यदि बारह से सोलह के अंदर है तो इसकी बीस साल होते होते चार से पाँच इंच तक लंबाई बढ़ सकती है। यदि सोलह से ऊपर जा चुकी है तो इसकी दवाई खिलाने से ज़्यादा से ज़्यादा इंच डेढ़ इंच बढ़ेगी, इससे ज़्यादा नहीं बढ़ेगी अब।
बिल्कुल, तो आपको जानकारी दे दी गई है किस प्रकार ये समस्या दूर हो सकती है। तो अगर आप आश्रम में आकर गुरुजी से कोई बीमारी के बारे में इलाज जानना चाहते हैं तो बिल्कुल आप आश्रम में आ सकते हैं। आश्रम में आने का समय है वीरवार से लेकर मंगलवार के बीच में। आप आश्रम में आइए, गुरुजी नाड़ी परीक्षण करेंगे, पाँच सेकंड के अंदर बताएंगे क्या कुछ समस्याएं आपके जीवन में है और कैसे आप उपचार कर सकते हैं, पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। इसी के साथ आपको बताना चाहूँगी, अगर आप हमारे इस कार्यक्रम को टीवी के माध्यम से नहीं देख पाते हैं तो आप इस कार्यक्रम को यूट्यूब के माध्यम से बहुत आसानी से देख सकते हैं। उसके लिए आपको हमारा चैनल यानी कि संस्कृति टीवी को सब्सक्राइब करना होगा। उसके बाद इस कार्यक्रम को फ़ोन पे भी आनंद उठाइए। फिलहाल एक और दर्शक जुड़ गए हैं, उनसे बात करते हैं। हेलो
हेलो।
जी नमस्कार, स्वागत है कार्यक्रम में आपका। नाम बताइए, कहाँ से बात कर रहे हैं?
हम उधमपुर से बात कर रहे हैं।
जी बताइए, क्या जानना चाहते हैं गुरुजी से?
हमारे कमर में दर्द है और हमें एक रसोली है।
जी जी गुरुजी, कमर में दर्द है, रसौली है।
कमर में दर्द होने का मुख्य कारण होता है पेट साफ नहीं होगा, ना भी अपनी जगह से हट के गैस जाएगी, कमर का दर्द रहेगा। रही रसौली की बात, यदि यहाँ आएंगे तो रसौली काट दूंगा, परंतु कटेगी तभी जब नाड़ी परीक्षण किया जाएगा। नाड़ी परीक्षण का नियम है कि बुधवार की मैं छुट्टी रखता हूँ, गुरुवार से लेकर मंगलवार के बीच में नाड़ी परीक्षण होता है। जिस दिन आप आएंगे उस दिन रात्रि दस बजे तक खा पी के दातन कूड़ा करके बड़ी इलायची मुंह में रख के चूसते रहें। सुबह नौ से दस के अंदर अपना नामकरण कराएं। दस से बारह में नाड़ी परीक्षण करूंगा। उसके बाद दवाइयाँ खाने की हैं, पीने के हैं, मालिश करने के तेल हैं और कमर में पट्टी बांधी जाएगी। उस दिन जब पट्टी बांधेंगे, पट्टी बांधने के आधे घंटे के बाद आपका कमर का दर्द समाप्त हो गया। परंतु जैसे पट्टी यहाँ बांधेंगे ऐसे लगातार पंद्रह सोलह पट्टियाँ करनी पड़ेंगी, तब जाके कमर का दर्द समाप्त होगा। और जो दवाइयाँ खाने की पीने की दी जाएंगी, यह नियम से हम तो लेते हैं तो रसौली भी खत्म हो जाएगी।
गुरुजी, आप हमारे स्टूडियो में आए, इतनी अच्छी अच्छी बातें हमसे शेयर की और इतने अच्छे अच्छे उपचार भी आपने हमें बताए, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार। तो दर्शकों, जाते जाते कहना चाहूँगी, अगर आप हमारे इस कार्यक्रम को टीवी के माध्यम से नहीं देख पाते हैं तो यूट्यूब के माध्यम से बहुत आसानी से इस कार्यक्रम का फ़ोन में आनंद उठा सकते हैं। उसके लिए आपको हमारा चैनल संस्कृति टीवी सब्सक्राइब करना होगा और आप देख पाएंगे इस कार्यक्रम को फ़ोन पे भी। तो दर्शकों, आज के इस विशेष कार्यक्रम में बस इतना ही। मुझे दीजिए आज्ञा। नमस्कार।